हेलो गाइस, आप देख रहे हैं YG Law और आज हम पढ़ेंगे Article 19 Constitution of India में। चलिए स्टार्ट करते हैं। Article 19 प्रोटेक्शन की बात करता है। किस चीज़ का प्रोटेक्शन? कुछ राइट्स इसमें दिए हुए हैं, उनका प्रोटेक्शन Article 19 करता है। ये जो प्रोटेक्शन अवेलेबल है ये सिर्फ सिटीजन्स को अवेलेबल है, मतलब सिर्फ सिटीजन्स को ही ये राइट हैं जो Article 19 में मेंशन्ड है। कौन कौन से rights? Freedom of speech and expression का राइट, पीसफुली असेंबल होने का राइट, एसोसिएशन या कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाने का राइट, पूरी इंडिया में कहीं भी फ्रीली घूमने का राइट। अब फ्रीली घूम रहे हो तो उसके साथ कहीं भी इंडिया में रिसाइड होने का, मतलब कहीं भी सेटल होने का राइट। फिर उसके बाद एक Right to property था जो कि हट गया फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट 1978 में। और उसके बाद कोई भी प्रोफेशन या कोई भी ऑक्यूपेशन, ट्रेड या बिजनेस कैरी ऑन करने का राइट। अब ध्यान रखना कि Article 19 इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स में से एक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट, ठीक है। 14, 19, 21 बहुत इंपॉर्टेंट में आते हैं क्योंकि वो पूरा अपना 14, 19, 21 का अपना बनता है ना ट्रायंगल, तो इसके सब क्लॉजेज भी आपको याद होने चाहिए। Article 19 सब क्लॉज 1 में ये अपन ने जो सारे राइट्स पढ़े ये सारे सब क्लॉज 1 में दिए हुए हैं। उसके बाद 2, 3, 4, 5 में इनके रेस्ट्रिक्शंस दिए हैं। जैसे ए का रेस्ट्रिक्शन दिया है 2 में, बी का दिया है 3 में, 19 की बात कर रहे हैं, 19 2 19 3, मतलब यहाँ जो आगे कंटिन्यू होएगा। ए का 2 में, बी का 3 में, सी का सब क्लॉज 4 में, डी और ई का, ठीक है, ये दोनों का दिया है 5 के अंदर, और फिर एफ तो है ही नहीं, तो जी का दिया है 6 के अंदर। अब जैसे 19(1)(a क्या बात करता है, freedom of speech and expression की, तो 19(1)(a के reasonable restriction कहाँ पे हैं, 19(2 के अंदर। Freedom of speech and expression 19(1)(a, इसके reasonable restriction, सिर्फ freedom of speech and expression के reasonable restriction की बात कर रहे हैं, मंसारों की नहीं, 19(2 के अंदर। हर आदमी को freedom of speech and expression का राइट है, लेकिन कुछ लिमिटेशन है। उसका जो स्पीच और एक्सप्रेशन है, उसका जो फ्री स्पीच और फ्री एक्सप्रेशन है, वो इन सब चीज़ों के अगेंस्ट नहीं हो सकता जो 19(2 के अंदर दी हुई हैं। वो सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया के अगेंस्ट नहीं होना चाहिए, सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट के अगेंस्ट नहीं होना चाहिए, friendly relations with foreign state के कॉन्ट्रावेंशन में नहीं होना चाहिए, पब्लिक ऑर्डर के कॉन्ट्रावेंशन में नहीं होना चाहिए, और डिसेंसी और मोरालिटी के अगेंस्ट भी नहीं होना चाहिए। और freedom of speech and expression के अंतर्गत आप कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं कर सकते, आप किसी का डेफेमेशन नहीं कर सकते, और आप कोई ऑफेंस का इंसाइटमेंट भी नहीं कर सकते। मतलब आप लोगों के पास राइट है, लेकिन उस राइट पे एक लिमिट ड्रॉ करिए। अब जैसे इसमें ले लो डिसेंसी एंड मोरालिटी वाली बात ले लो। डिसेंसी और मोरालिटी क्या होती है? सब्जेक्टिव टर्म है, लेकिन एक मिनिमम स्टैंडर्ड तो रखना पड़ेगा ना। Right to freedom of speech and expression, तो ऐसा थोड़ी ना आप स्पीच में वल्गर वल्गर बातें पब्लिक प्लेटफॉर्म पे आके बोलो, टीवी पे बोलो, बच्चे भी देखते हैं, नहीं कर सकते ना। आपको एक्सप्रेशन का राइट है, आप चाहो तो किसी भी तरह के कपड़े पहनो, कैसे भी घूमो, कोई भी हेयर स्टाइल रखो, लेकिन आप नंगे होके नहीं घूम सकते।
बहन तू होता कौन है लड़कियों को छोटे कपड़े पहनने से रोकने वाला?
सर लेकिन।
अबे लड़की चाहे कुछ भी करे, बिकिनी में घूमे, रात को नंगी होके दौड़े, तुझे क्या?
सही बात है, मुझे क्या, मैं तो बस ये बोल रहा हूँ कि थोड़ा कॉन्स्टिट्यूशन को कुछ दिक्कत है तो आप उसकी मान लो तो ठीक है। अपन आते हैं मुद्दे पे। मुद्दा ये है कि freedom of speech and expression article 19 में आता है। अब Article 19 में एक बात ध्यान रखना, बुक खोल के देखोगे ना, कोई सी भी बुक खोल लो, एम पी जैन खोल लो, जे एन पांडे खोल लो, वी एन शुक्ला खोल लो, सर्वई वरवई खोल लो, कुछ भी खोल लो, आपको Article 19 50 पन्ने से कम का नहीं मिलेगा। 50 पेजेस छोटे फॉन्ट में, फ्रंट एंड बैक, और एकदम चिपका चिपका के कम लाइन स्पेसिंग में लिखा हुआ मिलेगा। तो मतलब कंटेंट बहुत ज़्यादा है, केसेस बहुत ज़्यादा है, मुझे कहीं पे तो लाइन ड्रॉ करनी ही थी, तो मैंने इंपॉर्टेंट केसेस इसमें डाले हैं, तो वो इंपॉर्टेंट केसेस एक बार देखते हैं। तो सबसे पहली चीज़ है कि जो freedom of speech and expression है उसमें फ्रीडम ऑफ साइलेंस भी है, ठीक है। आप चाहो तो आप चुप भी रह सकते हो। इसका बेस्ट केस है Bijoy Emmanuel versus state of Kerala, इसको नेशनल एंथम केस भी बोलते हैं। अब इस केस में ऐसा हुआ कि तीन बच्चे थे स्कूल में, उन तीनों ने बोल दिया कि हम नेशनल एंथम के लिए खड़े ज़रूर हो जाएंगे लेकिन गाएंगे नहीं। तो प्रिंसिपल ने कर दिया उनको रेस्टिकेट, तो उन्होंने केस कर दिया कोर्ट के अंदर। उन्होंने बोला कि देखो ये तो हमारे freedom of speech and expression का वायलेशन है। वैसे बाय the way तीन बच्चे ऐसे खुन्नस में या एंटी नेशनल थे इसलिए नहीं इन्होंने गाने से मना किया था, ये एक ऐसा कल्चर फॉलो करते थे, मतलब ये ऐसे सेक्ट के थे जहाँ पे इनको सिर्फ जेहोवा जो कि इनका क्रिएटर है उसी की वर्शिप करने की इनको इजाज़त थी। तो ये बेसिकली अपना कल्चर फॉलो कर रहे थे, लेकिन ये रिस्पेक्ट में खड़े हो रहे थे, बस ये गा नहीं रहे थे। तो फिर कोर्ट ने बोला कि देखो खड़े होना इंपॉर्टेंट है, गाना इंपॉर्टेंट नहीं है। वैसे बाय the way अगर कोई खड़ा नहीं भी हो रहा है ना, जैसे मैंने देखा कि अपने इंडिया में ना कुछ ज़्यादा ईगो है नेशनलिज्म का। अगर सही में नेशनलिज्म है ना इतना, तो कोई देश की सेवा वेवा करो जाके, ठीक है, I S Y S बनो। वहाँ पर थिएटर में कोई आदमी खड़ा नहीं हो रहा तो उसको गालियाँ बकने से और उससे हाथापाई करने से कोई फ़र्क थोड़ी ना पड़ेगा। मतलब कितनी ऑडेसिटी कि नेशनल एंथम बज रहा है, कोई बंदा खड़ा नहीं हो रहा, तो तुम अज्यूम ही कर लेते हो क्या कि वो बंदे ने खुन्नस में आके खड़ा नहीं हुआ या वो एंटी नेशनल है, पाकिस्तानी इसलिए खड़ा नहीं हुआ। उसको कोई दिक्कत हो सकती है, क्या पता उसके पैर में चोट लगी हो, आपको सब पता है क्या उसकी जीन्स के नीचे उसके चोट लगी है कि नहीं लगी, कुछ भी हो सकता है ना। तो अगली बार प्लीज़ अगर मेरे स्टूडेंट हो ना तो ये घटिया दादागिरी हुलीगन कल्चर इंडिया में मत लाओ, ठीक है। जिसको खड़ा होना है वो खड़ा होएगा, जिसको खड़ा होना नहीं होना है वो नहीं होएगा। तुम ज़बरदस्ती रिस्पेक्ट दिलवा के रिस्पेक्ट उसके दिल में पैदा नहीं कर दोगे। तो ये हो गई पॉलिटिकल बात। हाँ, लेकिन अब इसकी बात करते हैं। कोर्ट ने बोला कि देखो खड़े होना इंपॉर्टेंट है, गाना इंपॉर्टेंट नहीं है। As long as you are paying respect by standing up it is okay. और Freedom of Speech में फ्रीडम ऑफ साइलेंस भी आता है जो कि यहाँ लगेगा, तो कोई दिक्कत नहीं है और इन बच्चों ने कुछ गलत नहीं करा था। नेक्स्ट इशू था कि freedom of press freedom of speech और एक्सप्रेशन के अंडर में आता है क्या। प्रेस क्या होता है? प्रेस बोले तो कि कोई एडमिनिस्ट्रेटिव या स्टैट्यूटरी कंट्रोल नहीं हो, मतलब कानूनी कोई कंट्रोल नहीं हो किस चीज़ पर, इंफॉर्मेशन, आइडियाज़, नॉलेज और थॉट्स के प्रोपोगेशन में। समझ गए? मतलब आप सिर्फ प्रेस मतलब सिर्फ न्यूज़ नहीं होता है, मतलब कोई अपना ओपिनियन लिखना चाहे, कोई किताब लिख रहा है, उस टाइप से वो सब एक प्रेस होएगा, ठीक है। तो उस पर कितना वैलिड है, मतलब आपके प्रेस वाला जो राइट है, अखबार छापना, किताब छापना, ऑटोबायोग्राफी छापना वगैरह वगैरह, इन सब चीज़ों पे नाइनटीन वन ए कितना एप्लीकेबल है। इसमें पहला केस है Brijbhushan and other versus state of Delhi. इसमें बृजभूषण जी ने प्री सेंसरशिप के लिए मांग की थी। इन्होंने बोला था कि कोई रेगुलेटरी बॉडी होनी चाहिए मीडिया कंटेंट को रेगुलेट करने के लिए। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि देखो आप है ना, जब वो जो कंटेंट आप बोल रहे हो जिसको रेगुलेट करना है, वो जब पब्लिक डोमेन में आ जाए, टेलीकास्ट हो जाए, प्रिंट हो जाए, जो भी हो जाए, उसके बाद अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप कंप्लेन करो कि भाई आर्टिकल 19(2 का वायलेशन है, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन के अगेंस्ट में है ये, लेकिन आप पहले से प्री सेंसरशिप नहीं कर सकते। Brijbhushan and another versus state of Delhi में हेल्ड हुआ था। सेकंड केस है Romesh Thapar versus state of Madras. अब इसमें क्या होता है, मिस्टर थापर थे एक वेल नोन कम्युनिस्ट और उनको है ना काफ़ी पॉलिसीज से दिक्कत थी, प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की जो पॉलिसीज थी उनसे। तो वो आर्टिकल्स लिखते थे उनके अगेंस्ट अपनी एक वीकली मैगजीन क्रॉस रोड में, जिसमें वो अपना ओपिनियन, अपना क्रिटिसिज्म वगैरह, सेप्टिसिज्म सब डालते थे, ठीक है। तो वो मैगजीन थी ना, वो गवर्नमेंट ऑफ मद्रास ने बैन कर दी कोई ऑर्डर से। वो जो ऑर्डर है वो section nine one A of the Madras maintenance of public order act 1949 के तहत दिया गया था, ठीक है, जो गवर्नमेंट को अलाउ करती है कि भाई ये सर्कुलेशन वगैरह प्रोहिबिट वो कर सकती हैं अगर चाहें तो in certain province of Madras for public safety और पब्लिक ऑर्डर। लेकिन एक चीज़ देखो, पब्लिक ऑर्डर 1951 में आया था, पब्लिक ऑर्डर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन में तब था नहीं। ये एक्चुअली फर्स्ट अमेंडमेंट 1951 में डाला गया है और ऐसा बोल सकते हैं कि रोमेश थापर केस के बाद ही डाला गया है ताकि ऐसी मटेरियल का डिस्ट्रीब्यूशन पब्लिक ऑर्डर के लिए रोका जा सके। अब क्योंकि पब्लिक ऑर्डर नहीं था रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन में, तो section nine one A Madras maintenance public order act जिसके तहत ये बैन लगाया गया था इनके जर्नल पे, ठीक है, उसको डॉक्ट्रिन ऑफ सेवरेबिलिटी लगा के हटा दिया गया, उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल कर दिया गया। नेक्स्ट केस है Sakal papers versus union of India. Sakal, Shakal, कुछ भी मुझे नहीं पता स्पेलिंग ये है। अब इस केस में ये हुआ था कि जो नंबर ऑफ पेजेस थे और साइज था न्यूज़पेपर का, वो at a certain price fix कर दिया था कि इतनी प्राइस में आप इतने ही पेज छाप सकते हो, इससे ज़्यादा पेज नहीं छाप सकते। तो ये दिक्कत हो गई न्यूज़पेपर वालों के लिए। ऐसे नहीं कि इनको अनाप शनाप छापने में मज़ा आता है इसलिए इनको पन्ने ज़्यादा चाहिए। दिक्कत इसलिए हो गई क्योंकि देखो न्यूज़पेपर का रेवेन्यू है ना, आप जो न्यूज़पेपर के पैसे देते हो उससे नहीं आता है। आप जो पाँच रुपये का पेपर खरीदते हो ना, उससे उनका रेवेन्यू का मेन सोर्स नहीं होता, उनका मेन सोर्स होता है एडवर्टिजमेंट से, ठीक है। तो एडवर्टिजमेंट का स्कोप कम हो जाएगा जब आप पन्ने लिमिटेड कर दोगे और अपना काम अच्छे से नहीं कर पाएंगे, क्योंकि न्यूज़ सारी पब्लिश नहीं कर पाएंगे। तो कोर्ट ने बोला कि देखो ये जो न्यूज़पेपर के पेज नंबर या साइज़ फिक्स करना है ना, ये भी वायलेशन है आर्टिकल 19 1 ए के, तो आप नहीं कर सकते। ऐसा ही सिमिलर एक और केस था जिसमें सेम सी बात हुई थी, वो था Bennett Coleman and company versus union of India. Next case है ऑटो शंकर केस, जिसका नाम है R Rajagopal versus state of Tamil Nadu.
इस केस में क्या होता, ऑटो शंकर एक प्रिजनर थे और उनको डेथ पेनल्टी मिली थी छः मर्डर के लिए। उन्होंने जेल में अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी। अब दिक्कत ये थी कि उस ऑटोबायोग्राफी में इन्होंने खुलासे किए थे, इनके जो रिलेशंस थे बहुत सारे I S I P S officers थे उनके साथ। तो जब ये पब्लिश हो रही थी, जेल में लिख रहे थे, तो उन्होंने I S I P S ऑफिसरों ने बहुत कोशिश करी कि ये पब्लिश ना हो पाए, वो कोर्ट भी गए, ठीक है। और उन्होंने कोर्ट में जाके बोला कि देखो ये डिफेम कर रहा है हमें, हमारे इसके साथ कोई रिलेशन नहीं थे और ये डिफेमेटरी ऑटोबायोग्राफी लिख रहा है और हमारी इमेज ख़राब हो जाएगी, तो इसकी जो पब्लिशिंग है उसको आप बंद करो, कि मतलब उसको पहले ही आप होने मत दो पब्लिश। तो कोर्ट ने वही वाली बात बोली जो बृजभूषण में बोली थी कि देखो जब वो पब्लिश कर दें, डेफेमेशन हो जाए, उसके बाद आप रेमेडी लेने कोर्ट आ जाना। आप एडवांस में कि वो डेफेमेशन करने वाला है इसलिए उसको बोलने ही मत दो, ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है। जब आपका डेफेमेशन हो जाए तो आप बेटा आराम से चुपचाप आ जाना कोर्ट में, रेमेडी लेके चले जाना। कोर्ट ने मीठी गोली देके भगा दिया। नेक्स्ट इशू है कि कमर्शियल एडवर्टाइजमेंट पार्ट है क्या Freedom of Speech में? मतलब आप एक ऐड दे रहे हो, एक एडवर्टाइजमेंट दे रहे हो, क्या वो भी ऐड देना भी मतलब Freedom of Speech के अंडर में आएगा कि नहीं आएगा? तो इसमें पहला केस है हमदर्द दवाखाना वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया। इसमें बोला गया कि कमर्शियल स्पीच जो Freedom of Speech वाला स्पीच है ना नाइनटीन वन ए के अंडर में, उसका पार्ट नहीं है, वो अलग है, उसके एम्बिट में आप एडवर्टाइजमेंट को नहीं रख सकते। दूसरा केस था टाटा प्रेस वर्सेस एमटीएनएल। इसमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग अप्रोच ली जस्टिस कुलदीप सिंह ने। इनने बोला कि देखो अपना इकोनॉमिक सिस्टम है ना, मेन उसका ऑब्जेक्टिव है लो प्राइसेस फॉर कंज्यूमर्स, ठीक है। और प्राइस कम कब रहेगी? जब मास प्रोडक्शन होगा किसी चीज़ का। मास प्रोडक्शन कब होगा? जब मास में सेल होएगी। मास में सेल कब होएगी? जब एडवर्टाइजिंग होएगी, ठीक है। मास प्रोड्यूस करने के लिए और सस्ते दामों में कंज्यूमर को प्रोवाइड कराने के लिए कोई चीज़, एडवर्टाइजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एडवर्टाइजमेंट को भी part of freedom of speech माना गया। तो ये हुए कुछ इंपॉर्टेंट केस आर्टिकल 19(1) ए के रिगार्ड में। अब अपन बात करते हैं आर्टिकल 19(1) बी की, यानी कि फ्रीडम ऑफ असेंबली, जिसके रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन दिए 19(3 में। Grounds for reasonable restriction for freedom of assembly are public order and maintenance of sovereignty and integrity of India. अब अगर आप ये दोनों वायलेट कर रहे हो तो वो अनलॉफुल असेंबली हो जाएगी आईपीसी के अंडर में। अगर पीसफुल नहीं है या हथियार लेके कर रहे हो तो वो अनलॉफुल असेंबली हो जाएगी। अनलॉफुल असेंबली सेक्शन 141 ऑफ आईपीसी में डिफाइंड ढंग से करा है अपन ने, प्रॉपर वीडियो बनाया है, देखना है तो यहाँ पे आ जाएगा, नए टैब में खोल लो, बाद में देख लेना या मत देखो, तुम्हारी मर्जी। इसके बाद बात आती है फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन के आर्टिकल 19(1) सी में, जिसके रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन 19(4 में दिए हैं। इसके रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है interest of the sovereignty and integrity of India, public order और मोरालिटी। आर्टिकल 19(1) सी गारंटी करता है freedom to form association and cooperative society. Freedom to form association के under freedom to not be part of an association भी आता है कि आप नहीं बनना चाहोगे एसोसिएशन के पार्ट या छोड़ना चाहो तो आप छोड़ सकते हो। और जो कोऑपरेटिव सोसाइटी वाला पार्ट है वो 19(1) सी में नाइन्टी सेवेंथ अमेंडमेंट से जोड़ा गया और नाइन्टी सेवेंथ अमेंडमेंट से ही पार्ट नाइन बी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन आया जो कोऑपरेटिव सोसाइटी की ही बात करता है पूरी। नेक्स्ट फ्रीडम है फ्रीडम ऑफ मूवमेंट 19(1) डी के अंडर में और फ्रीडम ऑफ रेसिडेंस 19(1) ई के अंडर में, और इसके रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन दोनों के ही दिए 19(5 के अंडर में, क्योंकि इनके सेम रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है।
नंबर वन है interest of the general public और नंबर टू है for the protection of the interest of any scheduled tribe. अब देखो कोई शेड्यूल्ड ट्राइब वाला समझ में आ गया ना आपको, मतलब किसी एरिया में कोई ट्राइब है वो वहाँ रह रही है, उनके ही मतलब जनसंख्या संकट में है या कुछ कुछ भी रीज़न हो सकता है, ठीक है, उनको प्रोटेक्शन की ज़रूरत है बेसिकली। तो वहाँ पे गवर्नमेंट बोल सकती है कि देखो आप यहाँ पे जाके ज़मीन नहीं खरीद सकते क्योंकि गरीब लोग हैं, आप इनका फ़ायदा उठा लोगे, इस टाइप से मतलब मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तो ये एक इसमें एक ये अनोखा वाला वो है reasonable रिस्ट्रिक्शन है, बाकी सारों में नहीं है, तो ये याद रख लेना। फिर इसके बाद बात आती है freedom to own property, article तीन सौ ए। हाँ तीन सौ ए, क्योंकि फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट 1988 ने नाइनटीन वन एफ हटा दिया जो कि फ्रीडम टू ओन प्रॉपर्टी दे रहा था एज अ fundamental right, और article 31 right to property भी हटा दिया, ठीक है, और आर्टिकल तीन सौ ए डाल दिया। तो क्या फ़र्क पड़ा, मतलब उधर से हटाया उधर कॉन्स्टिट्यूशन में डाल दिया। फ़र्क ये पड़ा कि अब वो है ना fundamental right नहीं रहा, अब वो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। मतलब अब इससे फ़र्क ये पड़ा कि fundamental right को ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिलती है इन्फोर्समेंट में, क्योंकि वो fundamental है, ठीक है, और कॉन्स्टिट्यूशनल राइट भी है इंपॉर्टेंट, कॉन्स्टिट्यूशन में है, लेकिन fundamental right जितने इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। और ये ज़रूरी था क्योंकि देखो अब मान लो किसी को हाईवे बनाना है, गवर्नमेंट को हाईवे बनाना है, सीधा सीधा हाईवे बनाना है, ठीक है, 500 किलोमीटर का हाईवे है। अब वो 500 किलोमीटर के हाईवे में किसी का घर, किसी की दुकान, किसी का कुछ तो आएगा ही ना, या मेट्रो बनानी थी दिल्ली में तो सबकी प्रॉपर्टियाँ आ रही थी। लेकिन अब अब ऐसे हर एक घर आदमी, एक अड़ियल आदमी जो अपनी ज़मीन नहीं बेचना चाह रहा, उससे की वजह से हाईवे को गोल घुमाओगे तो फिर वो हाईवे तो रहा ही नहीं ना, फिर तो वो कुछ अजीब सा ही बन जाएगा रूट पूरा का पूरा। तो कन्वीनियंस के लिए और ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी था right to property हटाना। और रेन्यूमरेशन तो देते ही है ना, आपकी प्रॉपर्टी ले लेते हैं तो सरकार पैसे तो देती ही है। तो अब ये जो राइट है आर्टिकल तीन सौ ए के अंडर में, ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है और ये fundamental right नहीं है। नेक्स्ट है freedom of profession, occupation, trade और बिजनेस नाइनटीन वन जी के अंडर में, जिसके reasonable restriction नाइनटीन सिक्स में दिए हैं। तो इसका reasonable restriction नंबर वन है in the interest of the general public, ठीक है, obvious. State prescribed qualifications for carrying on any profession और टेक्निकल ऑक्यूपेशन। अब इसमें देखो आप, मतलब स्टेट ने बोल रखा है कि देखो आपके पास ये क्वालिफिकेशन होगी तो आप ये काम कर सकते हो, और ये reasonable रिस्ट्रिक्शन सही में बहुत रीजनेबल है। मान लो प्रोफेशन क्या होता है, डॉक्टर होना भी एक प्रोफेशन है। मैंने एम बी बी एस नहीं करी है, मैंने लॉ करा है, लेकिन मैं बोलूँ कि मेरे को अब इलाज करना लोगों का, मेरे को सर्जरी भी करनी है और मेरा राइट टू प्रोफेशन है, मैं जो करना चाहूँ कर सकता हूँ, तो मैं अभी अपना क्लिनिक खोल के बैठ रहा हूँ और ऑपरेशन थिएटर भी खोल रहा हूँ। तो सरकार है ना तो जूत देगी आके और जेल में और डाल देगी, ठीक है, फ्रॉड के केस में, क्योंकि देखो आपके मन में है वो नहीं कर सकते ना आप, वही तो पूरा पॉइंट है reasonable रिस्ट्रिक्शन का। तो अगर स्टेट ने प्रिस्क्राइब कर रखी है क्वालिफिकेशन कि भाई ये प्रोफेशन करना है तो ये डिग्री होनी चाहिए या एक्सपर्टीज़ होनी चाहिए या इतना एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो वो होना पड़ेगा, आप वहाँ पे मेरा right, my life my rules ये सब नहीं कर सकते, ठीक है। उसके बाद कोई state run trade business industry या सर्विस कोई हो जो स्टेट बोलता हो कि आप पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, जैसे मान लो हथियार बनाना हो सकता है, मेडिसिनल ड्रग्स बनाना हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, वो स्टेट पे डिपेंड करता है, जिसमें सिटीजन्स को मना कर रखा है कि आप नहीं कर सकते पार्टिसिपेट, तो आप नहीं कर सकते। रीजनेबल होना चाहिए बस, ऐसा नहीं है कि आप कोई मान लो सब्जी के ठेले लगा रहे हैं सब और आज से बोलो कि कोई ठेला नहीं लगाएगा, सरकार ही बेचेगी सारी सब्जियाँ, मतलब ऐसे नहीं हो सकता। रीजनेबल तो होना ही चाहिए ना, इसीलिए तो रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन है। अब इस वाले क्लॉज में भी कुछ विवाद हैं, कुछ डिस्प्यूट है, तो वो देखते हैं केसेस के थ्रू। सबसे पहला डिस्प्यूट है right to carry on business includes right to close the business. मतलब मैं बिजनेस कर सकता हूँ तो उसका मतलब मैं बिजनेस बंद भी कर सकता हूँ ना कभी भी, जब मेरा बिजनेस है, मेरी इच्छा है। नहीं, आपकी इच्छा नहीं है, ठीक है। Excel Ware versus Union of India, इस केस में एक रजिस्टर्ड फर्म थी, उनने अप्लाई किया था गवर्नमेंट को कि भाई हमको क्लोज करना है क्योंकि हमें हैवी लॉसेज हो रहे हैं। गवर्नमेंट ने मना कर दिया कि देखो पब्लिक इंटरेस्ट में आप नहीं कर सकते, क्योंकि सेक्शन 25 और 25 आर जो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट उस वक्त चल रहा था उसके सेक्शन थे, उनमें रिक्वायरमेंट है कि एम्प्लॉयर को परमिशन लेनी पड़ेगी गवर्नमेंट से क्लोजर की, कब? कम से कम 3 महीने पहले, और उसके बाद भी गवर्नमेंट रिफ्यूज़ कर सकती है परमिशन देने के लिए अगर रीज़न एडुकेट नहीं है बंद करने के लिए या सफिशिएंट रीजंस नहीं दिए बंद करने के लिए, और या फिर ऐसा क्लोजर जो पब्लिक इंटरेस्ट है उसके अगेंस्ट में हो। तो राइट टू कैरी बिजनेस का मतलब right to close the business नहीं है, ये एक्सेलवेयर में डिसाइड हुआ था। सेकंड बात आती है एजुकेशन कवर्ड है क्या Article 19(1) जी में? ये तो बड़ा डिस्प्यूटेड, ये तो बड़ी विवादित बात है नहीं कि पढ़ाई का धंधा, ठीक है, मैं भी वैसे पढ़ाई का धंधा ही कर रहा हूँ, ये यूट्यूब से व्यूज़ मिलते हैं उसके पैसे कमाता हूँ, कोर्स बेचता हूँ पैसे कमाता हूँ, तो देखो है तो बिजनेस ही, नोबल ओबल कुछ नहीं है, ठीक है, विन विन है, आपको पढ़ाई करने को मिल रही है, मेरे को थोड़ी तारीफ़ मिल जाती है और थोड़े बहुत पैसे मिल जाते हैं, तो है तो बिजनेस ही। तो एजुकेशन ऑफिशियली कवर्ड है क्या Article 19(1) जी के अंडर में? तो ऑफिशियली तो देखो उन्नी कृष्णन के केस में बोला गया था कि एजुकेशन एक कमर्शियल एक्टिविटी नहीं है, ये जो एक्टिविटी है ना ही कोई ट्रेड है, ना ही कोई बिजनेस है और ना ही कोई इसको प्रोफेशन बोला जा सकता है under the meaning of article 19(1) G, क्योंकि ट्रेड और बिजनेस प्रॉफिट मोटिव से किए जाते हैं और एजुकेशन अपनी इंडिया में कभी कॉमर्स एक्टिविटी नहीं थी। सेकंड केस है P A Inamdar versus state of Maharashtra 2005 का केस है। इसमें बोला गया था कि एजुकेशन को ऑक्यूपेशन बोल सकते हो लेकिन ट्रेड या बिजनेस नहीं है। ऑक्यूपेशन मतलब आप नौकरी कर रहे हो एज ए एजुकेटर, लेकिन वो धंधा नहीं है, पढ़ाई का धंधा मत करो, ऐसा बोला P A Inamdar versus state of Maharashtra में। इनको भी वो सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट दिखाओ जो बहुत कितने हज़ार हज़ार करोड़ कमा रहे हैं साल के, उनका दिखाओ एक बार। नेक्स्ट बात आती है स्टेट लॉटरीज़ की, कि जो लॉटरी निकलती हैं, जो लॉटरी का पूरा बिजनेस है वो ट्रेड है या गैम्बलिंग है। तो B R enterprises versus state of UP में बोला गया था कि देखो जो लॉटरीज़ हैं वो बिजनेस नहीं है, वो गैम्बलिंग ही है, क्योंकि जो ट्रेड होती है उसमें स्किल लगता है, चांस भी होता है लेकिन स्किल लगता है, लेकिन गैम्बलिंग जो होती है वो सिर्फ चांस पे होती है, उसमें कोई स्किल नहीं होता। और लॉटरी में जैसा कि अपने को पता है कोई स्किल नहीं है, मतलब चांस ही है, जो नंबर निकला वो जीता। नंबर निकालने का कोई मैथमेटिकल तरीका नहीं है, रैंडम निकलता है तो चांस पे है पूरा। तो मतलब जो स्टेट लॉटरी पे बैन है क्योंकि वो गैम्बलिंग है, वो एकदम वैलिड है क्योंकि स्टेट लॉटरी ट्रेड नहीं होती। तो गाइज ये हो गया हमारा Article 19 का वीडियो कंप्लीट। अगर अच्छा लगा तो यहाँ पे प्लेलिस्ट आएगी, जाओ मत, जाओ मत, जाना नहीं है, यहाँ पे प्लेलिस्ट आएगी वो देख लेना। यहाँ पे मेरे पेड कोर्सेज आएंगे, अगर उस वक्त जब आप ये देख रहे हो वीडियो तब कोई पेड कोर्स हुए तो वो यहाँ पे आ जाएंगे, देख लेना आपके इंटरेस्ट का कुछ हो तो। और मेरे INSTAGRAM का लिंक आ जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, और ये सारे लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। अगर आपको देखने हैं तो आप देख सकते हो, नहीं देखने तो आप भाड़ में जा सकते हो। लेकिन भाड़ में जाने से पहले लाइक जरूर मार देना, कमेंट जरूर कर देना और सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much, bye bye.